हेलो फ्रेंड्स फ्रेंड्स पिछले दिनों से हमारे एक मन में सवाल उठ रहा है कि क्या Schengen जो है वो जुलाई में अपने वीज़े ओपन करेगा? क्या ये गर्मियों की जो छुट्टियाँ आ रही हैं 2020 की, क्या ये मनाना पॉसिबल होगा Schengen में? इसी तरह के कई सवाल हैं, उनके जवाब लेकर मैं आपके सामने आया हूँ। उसके साथ ही आपको बताऊँगा कि वहाँ के जो टूरिज़्म मिनिस्टर्स हैं वो क्या सोचते हैं इस बारे में कि ट्वेंटी ट्वेंटी में टूरिज़्म इंडस्ट्री वो ओपन करेंगे या क्या सोच रहे हैं। इसी के बारे में ये वाली वीडियो लेके आया हूँ। होप आप सबको ये पसंद आएगी। आप मेरे चैनल को लाइक एंड share करिए अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई, एंड खासकर मेरे सब्सक्राइब कीजिए जो बाहर जाना चाहते हैं या इसके रिगार्डिंग नॉलेज रखना चाहते हैं। Thank you very much. जैसे कि फ्रेंड्स आपको पता है कि जो कोरोना वायरस की वजह से काफ़ी नुकसान हुआ है, खासकर टूरिज़्म इंडस्ट्री को काफ़ी इफ़ेक्ट हुआ है। एंड अगर हम एक यूरोपियन यूनियन कमीशन की रिपोर्ट की माने तो किसी कंट्री को अगर खासकर यूरोपियन कंट्री की बात करें तो 10 परसेंट जो इनकम है, इकोनॉमिक आउटपुट है, वो यूरोपियन यूनियन को आती है टूरिज़्म इंडस्ट्री से। स्पेशली हम बात करें ग्रीस और माल्टा जैसी कंट्री की, जहां पर 25 परसेंट जो इनकम जनरेट होती है वो होती है टूरिज़्म डिपार्टमेंट से। सो, इसके रिगार्डिंग टूरिज़्म जो मिनिस्टर थे वो भी काफ़ी परेशान थे कि क्योंकि काफ़ी सारा हिस्सा जो है वो उनको आता है टूरिज़्म इंडस्ट्री से। तो उनकी क्या राय है कि जुलाई में जो Summer वेकेशन है उसमें जो टूरिज़्म टूरिज़्म इंडस्ट्री खुलनी चाहिए या नहीं खुलनी चाहिए। आइए देखते हैं। एक बहुत ही बड़ी कंपनी के जो मालिक हैं फ्रिट्स जॉनसन, उन्होंने कहा है कि जो रिस्ट्रिक्शन है वो थोड़ा लिफ्ट अप करनी चाहिए, उसको थोड़ा फ्लेक्सिबल करना चाहिए। एक हमें टाइम टेबल बनाना चाहिए ताकि जो हॉलीडे है, Summer वेकेशन है, वो पॉसिबल हो सके। जैसे कि उन्होंने कहा है कि Austria, Bulgaria, Greece, Cyprus and Spain ने अपने जो रिसोर्ट हैं वो टूरिस्ट के लिए ओपन करने शुरू कर दिए हैं। इसी तरह से हम देखते हैं कि गैरी चैपली जो हैं, क्रोएशिया टूरिस्ट मिनिस्टर जो हैं, उन्होंने एक एक्सपेक्टेशन जताई है कि कोरोना वायरस के बावजूद भी जो नॉर्दर्न यूरोप के ट्रैवलर्स हैं वो साउदर्न यूरोप में ट्रैवल करेंगे। इसके लिए उनको एक कॉमन प्लान या कॉमन हेल्थ कंसेप्ट एक लागू करना चाहिए। इसके रिगार्डिंग उन्होंने कोविड पासपोर्ट या कोरोना वायरस हेल्थ पासपोर्ट के रिगार्डिंग भी उनको एक सूचना दी।
गाइज़ मैंने कोविड पासपोर्ट पर एक अलग से वीडियो बनाई हुई है। मेरी जो पिछली वीडियो है वो इसी के रिगार्डिंग है। अगर आप देखना चाहते हैं तो मेरी पिछली वीडियो में देख सकते हैं। आइए हम बात करते हैं जूलिया फेरोगिया पोर्तेली की, जो कि माल्टा के टूरिस्ट मिनिस्टर हैं। उन्होंने भी यही कहा है कि हाँ there is a risk but they need to be managed. हाँ, इंडस्ट्री खोल में खोलने में, टूरिज्म इंडस्ट्री खोलने में थोड़ा सा रिस्क है, मगर उनको मैनेज करना ही पड़ेगा। मैनेज करने के अलावा उनके पास कोई भी दूसरा रास्ता नहीं है। सो गाइज, ऐसी उम्मीद की जा सकती है कि जो जुलाई में है वो बॉर्डर्स ओपन या वीज़ा, जो टूरिस्ट वीज़ा है वो ओपन हो सकते हैं। सो जस्ट आप वेट करिए खुशखबरी की, एंड जब भी आएगी खुशखबरी वेल एंड गुड, हम सारे खुशी होंगे कि जो टूरिज़्म इंडस्ट्री है वो खुल जाए और हम सभी जो हैं एक ट्रैवल कर सकें अपनी मनपसंद कंट्रीज़ में। Thank you very much. Hello friends, उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वाली वीडियो जो है वो पसंद आई होगी। अगर आपको पसंद आई है लाइक एंड share ज़रूर करिएगा एंड सब्सक्राइब करिएगा। एंड मैं ऐसी ही इन्फॉर्मेशन लेकर आपके पास आता रहूँगा, अपडेट्स लेकर आपके पास आता रहूँगा। Thank you very much.